Welcome to class and test. तो आज का टॉपिक है BSCSS TEST 1। तो देखते हैं हम लोग सॉफ्ट स्किल का जो क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, तो वो आते हैं BSCSS। तो इसके लिए हम लोग ने अपने ऐप्स पर 4 टेस्ट बनाए हैं और वो चारों टेस्ट का मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा और एग्जाम में जितने भी क्वेश्चंस आएंगे ना वो इसी से आएंगे। मोर देन 90% क्वेश्चन सेम टू सेम रहेंगे, इसलिए आप लोग तैयारी करेंगे जमकर, ठीक है। तो एक बार देख लीजिए, आपका क्लियर हो जाएगा। उसके बाद ऐप्स पर जाएंगे और जा करके टेस्ट दे देंगे। ओके फाइन, तो स्टार्ट करते हैं BSCSS TEST 1 attempt test. Okay, challenge करते हैं सभी को और इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट कराएं। ओके नेक्स्ट, और आई हैव रीड अंडरस्टूड, सारे इंस्ट्रक्शंस को मैंने रीड कर लिया, पढ़ लिया, समझ लिया। ओके, और अटेम्प्ट टेस्ट पर क्लिक किए, क्वेश्चंस हमारा आ गया है। तो ये जो फर्स्ट अटेम्प्ट, जो हमारा फर्स्ट टेस्ट है, इसमें 15 क्वेश्चंस हैं, 15 क्वेश्चंस हैं, 15 क्वेश्चंस का ये टेस्ट बनाया गया है, ठीक है। और 30 मिनट टाइम है, आसानी से उसके पहले हम लोग कंप्लीट करेंगे विथ फुल इंस्ट्रक्शंस, पूरा डिटेल समझेंगे। और ये देखिए हमारा ये क्वेश्चंस है। ओके, तो चलिए हम लोग देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर मौजूद है। एक मिनट, जस्ट ए मिनट, मैं थोड़ा आपका स्क्रीन को बड़ा कर दूं। ओके, 1 मिनट, कीबोर्ड ऐड कर लूं और स्क्रीन को बड़ा कर देता हूं। Now you see that your screen is bigger, more bigger, and let's read carefully. Okay, if a team leader communicates positively, ध्यान देंगे, यदि कोई टीम लीडर जो है वो कम्युनिकेट्स करता है पॉजिटिवली, ध्यान दीजिएगा, कम्युनिकेट्स पॉजिटिवली, आपका टीम में जो लीडर है वो पॉजिटिवली कम्युनिकेट्स करता है, पॉजिटिवली वार्ता करता है विथ his teammates, जो इसके टीममेट्स हैं, जो टीम के सदस्य हैं, उन सभी के साथ पॉजिटिवली कम्युनिकेट करता है। And gets the work done effectively the person has, और जो वर्क है उसे इफेक्टिवली फिर उसके बाद आफ्टर डिस्कशन वो करता है। तो द पर्सन हैज, तो उस पर्सन के पास क्या है कि वो आदमी कम्युनिकेट्स करता है पॉजिटिवली। तो नंबर 1 ऑप्शन है गुड विजन, उसका विजन जो है वो बहुत अच्छा है। The power to make people work for him या हर, या उसके पास पावर है कि लोगों को अपनी तरफ आकर्षित कर सके और वर्क कर सके सभी लोग एक साथ, है ना, और उसके लिए काम कर सके। गुड इंटरपर्सनल स्किल्स, कि गुड इंटरपर्सनल स्किल्स, कि उनका इंटरपर्सनल स्किल्स अच्छा है। तो इन तीन ऑप्शंस में आपको मोस्ट सुटेबल क्या लग रहा है? Good vision, the power to make people work for him या हर, या गुड इंटरपर्सनल स्किल्स।
तो हम चेक करते हैं the power to make people work for him या हर, उसके पास पावर है कि लोगों को अपनी तरफ आकर्षित कर सके, है ना। तो अब हम लोग क्या करेंगे, उसके बाद क्या है, यहाँ पर आप देखेंगे, ठीक है ना, सेव एंड नेक्स्ट, ये हमारा फर्स्ट ऑप्शन जैसे ही बन जाएगा तो वो ग्रीन हो जाएगा। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट क्लिक करेंगे तो ये क्वेश्चन सेव हो जाएगा और नेक्स्ट पर चले जाएंगे। सबमिट टेस्ट नहीं क्लिक करेंगे, जब सारे बना लेंगे तब सबमिट टेस्ट क्लिक करेंगे। Save and next. Our next question is now on our screen. Now you see our next question. When you join a new friend circle, जब आप एक नया फ्रेंड सर्किल ज्वाइन करते हैं, there is nothing wrong in, तो वहां पर कोई भी गलती नहीं है कि आप वहां पर क्या करते हैं, हाइडिंग योर लाइकिंग्स, आप कोई चीज़ पसंद करते हैं तो उसे आप छुपाते हैं कि नहीं भाई मुझे ये पसंद नहीं है, आप छुपा रहे हैं। जैसे कि आप क्या हैं कि आप न्यू फ्रेंड सर्किल में गए हैं और वहाँ पर भोज चल रहा है तो कहते हैं नहीं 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 मुझे ये अच्छा नहीं लगता, खाने का मन है लेकिन कर रहे हैं, ना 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 रहने दीजिए ना, नहीं जरूरत है। तो वो हो गया hiding your likings. Proudly presenting your talents, आपके अंदर जो टैलेंट्स है आप उसे प्रेजेंट करने में प्रेजेंट करते हैं, प्राउडली प्रेजेंटिंग योर टैलेंट्स, आपको टैलेंट्स जो प्रेजेंट करना है उसमें कोई रॉन्ग्स नहीं है, आप उसे प्रेजेंट करते हैं। Neglecting the questions asked to you, और आपसे कोई क्वेश्चन आस्क किया जाता है तो आप उसे नेग्लेक्ट करते हैं। इन तीनों में से कौन सा सही आंसर होगा? When you join a new friend circle, जब आप एक नया फ्रेंड सर्किल ज्वाइन करते हैं, there is nothing wrong in, तो वहां पर कोई गलत नहीं है। कौन सा? Hiding your likings, proudly presenting your talents, neglecting the questions asked to you. तो यहां पर सबसे अच्छा यही है प्राउडली प्रेजेंटिंग योर टैलेंट्स। जब भी आप किसी फ्रेंड सर्किल में जाइए, ठीक है ना, ग्रुप में जाइए, तो वहां पर आपके पास जो टैलेंट्स है उस टैलेंट्स को आप छुपाइए नहीं, अपने दोस्तों के बीच में टैलेंट्स को प्रस्तुत कीजिए। तो most appropriate answer and most correct answer is proudly presenting your talents. Now we move in the next question, save and next. Question 3 is the most important component of making successful presentation. यदि आप कोई प्रेजेंटेशन बना रहे हैं तो सबसे सक्सेसफुल प्रेजेंटेशन बनाने के लिए, सबसे सफल प्रेजेंटेशन बनाने के लिए इन तीन में से कौन सा ऑप्शन सबसे जरूरी है? Preparation, नरेशन, कम्युनिकेशन। नरेशन मतलब होता है कमेंट लिखना, ठीक है, कम्युनिकेशन मतलब वार्ता करना, और प्रिपरेशन मतलब तैयारी, ठीक है ना। तो कोई भी प्रेजेंटेशन यदि आप चाहते हैं कि अच्छी तरह से बने तो उसके लिए सबसे जरूरी चीज क्या होता है? प्रिपरेशन, तैयारी। आपने कितनी तैयारी की है, अगर तैयारी अच्छी है तो आपको सफलता भी अच्छा मिलेगा। तो आंसर ऑप्शन होगा preparation. Okay, next, save and next.
To identify negativity in you, अपने अंदर कोई निगेटिविटी है तो उसे हम कैसे पहचानेंगे, है ना। हमारे में कोई कमी है, कमजोरी है, यानी उसे निगेटिविटी कहते हैं, तो उसे हम लोग कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। नेग्लेक्ट योर वीकनेस, अपनी कमजोरियों को नेग्लेक्ट करो, रहने दो, छोड़ो, उसे नेग्लेक्ट करो, है ना। पहला तो ऑप्शन यह कह रहा है। सेकंड कह रहा है hide your weakness from your friends. दूसरा, अपने वीकनेस को दोस्तों से छुपाओ, परिवारजनों से छुपाओ, किसी के सामने प्रकट ना होने दो। तीसरा, speak about your weakness with your friends. और तीसरा, अपने वीकनेस, अपने निगेटिविटी के बारे में लोगों को बताओ, अपने दोस्तों को बताओ, उनसे चर्चा करो और उसमें सुधार लाने की कोशिश फिर करेंगे, है ना। तो most appropriate answer is third, speak about your weakness with your friends. So simple, to identify negativity in you, speak about your weakness with your friends. Save and next. Next question, preparing to do list helps you to. To do list, to do list मतलब आपको आज क्या-क्या काम करना है या कल क्या काम करना है या एक सप्ताह अगले में आगे आने वाले दिनों में क्या-क्या वर्क करना है, उसका आपने क्या किया, एक टू डू लिस्ट बना लिया समय अनुसार कि मुझे इतना बजे उठना है, इतना बजे मार्केट जाना है, इतना बजे पढ़ना है, इतना बजे स्कूल जाना है, इतना बजे होमवर्क बनाना है। आपने वो डेली का टू डू लिस्ट बनाए हुए हैं। तो क्यों वो आपको किस तरह से हेल्प कर सकता है? पहला, prioritize your task as per the available time. आपके जो टास्क है उसको दिए गए अवेलेबल टाइम पर कंप्लीट कराएगा, उसमें प्रायोरिटी देगा। पहला तो ये है। दूसरा, hand over the task, task को हैंड ओवर करने में मदद करेगा। और तीसरा, नो योर पेंडिंग टास्क। और तीसरा, कितना टास्क पेंडिंग है उसमें आपको बताएगा। तो तीनों में से मोस्ट अप्रोप्रिएट अगर कोई आंसर है तो वो फर्स्ट है। टू डू लिस्ट बनाने से फायदा यह होता है कि हम दिए गए समय पर कोई भी काम को सही ढंग से कर सकते हैं, है ना। उसको प्रायोरिटी वाइज कर सकते हैं कि किस काम को पहले करना है, किस काम को बाद में करना है, किसको कितने देर में करना है, वो हम लोग टू डू लिस्ट में बना लेते हैं तो हमें करने में आसानी रहता है। तो that's necessary for your life, okay. तो first option, prioritize your task as per the available time. Save and next. Next question है, in a presentation you should accept different views of different people, this shows your. आप कोई प्रेजेंटेशन देने जा रहे हैं, आप प्रेजेंटेशन दे रहे हैं और उसमें आप देख रहे हैं कि अलग-अलग लोगों का अलग-अलग व्यू है और आप उसे एक्सेप्ट कर रहे हैं, ठीक है ना, और उसे आप एक्सेप्ट करते हैं और उस पर वर्क करते हैं। ये आपको शो करता है, दिस शोज योर, या शो करता है कि आपके अंदर ओपन्स योर फॉर क्रिटिसिज्म, आपके अंदर क्रिटिसिज्म को देखने का क्षमता है। Positive attitude and positive acceptance of critical feedback. और कोई भी क्रिटिकल फीडबैक है जिससे कि आप में ये प्रॉब्लम है, आप उस पर पॉजिटिव एक्सेप्ट एटीट्यूड रखते हैं और पॉजिटिव एक्सेप्टेंस करते हैं कि हाँ भाई इसमें प्रॉब्लम है, इसको हम सुधार करते हैं और इसका प्रेजेंटेशन हम लोग इस तरह से बनाते हैं। तो ये दिखा रहा है positive attitude and positive acceptance और पोलाइटनेस, और तीसरा पोलाइटनेस नम्रता आपके दिखाता है। तो इन तीनों में से मोस्ट अप्रोप्रिएट कोई आंसर है तो ये सबसे लंबा चौड़ा वाला है ना, positive attitude and positive acceptance of critical feedback. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आप इन सब क्वेश्चंस को अच्छी तरह से देखेंगे। Save and next. Sneha doesn't like the feedback given by her teacher. Sneha जो है उसके टीचर के द्वारा जो फीडबैक दिया जाता है उसे वो लाइक नहीं करती है। ऑन हर ड्रेसिंग स्टाइल, उसके ड्रेसिंग स्टाइल पर, स्नेहा का जो ड्रेसिंग स्टाइल है उस पर उसकी टीचर कह रही है कि भाई थोड़ा सा अपना ड्रेसिंग को सुधार करो। एंड स्टार्टेड क्राइंग, और जैसे ही उसकी टीचर बोलती है और समझाती है तो वो उस पर क्राइंग करती है, चिल्लाती है या गुस्सा करती है या उसके, उम, फीडबैक को वो नहीं ग्रहण करती है। तो ये क्या शो करता है? This indicates, यह क्या शो कर रहा है कि स्नेहा का नेचर कैसा है। शी डिसलाइक्स द टीचर, वह टीचर को डिसलाइक करती है, ये तो कोई जरूरी नहीं है, है ना, वो तो उसके फीडबैक को लाइक नहीं कर रही है। She needs to work on accepting feedback positively. She feel ashamed of herself, वह खुद पर शर्मिंदा महसूस करती है। ऐसा तो नहीं बात है, वो चिल्ला रही है, है ना। She needs to work on accepting feedback positively, उसमें जरूरत है कि कोई फीडबैक अगर दे रहा है तो उसको वो पॉजिटिवली एक्सेप्ट करे, है ना। कोई भी हमारे बारे में कुछ कह रहे हैं, हमारे पेरेंट्स हमारे बारे में कुछ कह रहे हैं कि नहीं भाई तुम्हें ये प्रॉब्लम है, इसको तुम सुधारो, तुम थोड़ा अपना पढ़ाई ठीक से करो, खेलने का समय ठीक करो, ठीक है ना, तो उस चीज़ को पॉजिटिवली फीडबैक आपको एक्सेप्ट करना चाहिए। She needs to work on accepting feedback positively, तो उसे अपने में सुधार लाना होगा और फीडबैक को पॉजिटिवली एक्सेप्ट करना होगा। ओके, तो ऑप्शन 2 इज करेक्ट, है ना, सबसे लंबा चौड़ा वाला। So simple, save and next. Next question, Meena saw her colleagues mail box open when her colleague was not in, not in her place. What should be Meena's reaction to this? Meena ने क्या देखा कि उसकी कलीग्स जो है, है ना, मीना की जो कलीग्स हैं उसका मेल बॉक्स खुला हुआ है, ऑफिस में काम कर रही है और मीना का बगल में उसके फ्रेंड्स का टेबल है, उस पर देख रही है क्या कि उसका मेल बॉक्स खुला हुआ है और वो तो है ही नहीं यहाँ पर। When her colleague was not in her place, और वो यहाँ नहीं है, वो कहीं बाहर गई हुई है, वॉशरूम गई हुई है या कहीं छुट्टी पर निकल गई है, आ, दो चार घंटे के लिए, ठीक है, या आज चली गई है और उसका मेल बॉक्स खुला हुआ है। What should be Meena's reaction to this? तो ऐसी अवस्था में मीना को क्या करना चाहिए? देखिए यहाँ तीन ऑप्शन दिया गया है, क्या क्या करना चाहिए। जो Meena should inform this to her colleague on her return. जब उसकी कलीग आएगी तो उसे इसके बारे में बता देगी, है ना। Meena should check her mail box, दूसरा मौका अच्छा है, उसके सारे मेल बॉक्स को रीड कर डालो, है ना। तीसरा, Meena should inform this to other staff members and make them check her mail box. और तीसरा यह है कि सारे स्टाफ मेंबर को बुलाओ और कहो अरे मीना का तो खुला हुआ है, चलो देखो क्या क्या आता है इसका मेल बॉक्स में, चेक करो। तो ये थर्ड तो पूरी तरह से गलत है, किसी की प्राइवेसी को चेक करना गलत है। और Meena should check her ball mail box, तो ये तो मैंने कहा ही गलत है। तो ये दोनों ऑप्शंस गलत है। किसी का मेल बॉक्स आपको बिना उसकी इजाज़त के चेक करना गलत है। तो आप क्या करेंगे, उसके सिस्टम को शट डाउन कर देंगे, है ना। और जब वो आएंगी तो उन्हें इस चीज़ से अवगत करा देगी। यानी ऑप्शन फर्स्ट सही है, Meena should inform this to her colleague on her return. Okay, तो we move in next questions. Save and next question 9, jealousy makes the person. Jealousy मतलब जलन, है ना, ईर्ष्या। क्या करता है पर्सन में? Incapable of appreciating good in others, capable of appreciating others, capable. अगर किसी के अंदर जलन है, ईर्ष्या है, मुझे अपने भाई से ईर्ष्या है, मुझे अपनी बहन से ईर्ष्या है, मुझे अपने माता-पिता या गुरुजन से ईर्ष्या है, तो उनके अंदर जो अच्छा चीज है उस अच्छे चीज को हम ग्रहण करने में इनकैपेबल हो जाते हैं, कैपेबल नहीं रहते, उससे जलन करते, कहते ना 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 उसका अच्छा है, छोड़ो छोड़ो छोड़ो, मेरे को नहीं चाहिए, है ना। दूसरा कैपेबल ऑफ अप्रिसिएटिंग अदर, तीसरा कैपेबल। तो फर्स्ट ऑप्शन सही है, सबसे लंबा चौड़ा वाला। क्लियर है? तो save and next. Next question, Ashok speaks well, Ashok अच्छा बोलता है, but doesn't want to express himself in a group, लेकिन एक ग्रुप में वो खुद को एक्सप्रेस नहीं कर पाता। अशोक एक अच्छा वक्ता है, ठीक है ना, एक अच्छा बोलता है किसी भी टॉपिक पर, लेकिन जब ग्रुप में वह आता है तो वहां पर वह बोल नहीं पाता है, हिचकिचाता है, शर्माता है, उसकी जबान लड़खड़ाने लगती है। This indicates, तो यह इंडिकेट कर रहा है कि he needs to think about his problems, उसे इस प्रॉब्लम्स के बारे में सोचना चाहिए। He has to overcome his fear, उसे इस फियर से बाहर आना चाहिए। और he needs to work on interpersonal skills and confidence, उसे क्या चाहिए, इंटरपर्सनल स्किल्स पर वर्क करना चाहिए और अपने कॉन्फिडेंस पर, अपने कॉन्फिडेंस पर, अपने सामर्थ्य पर उसे वर्क करना चाहिए और उसे बढ़ाना चाहिए। यानी ऑप्शन 3 सबसे लंबा चौड़ा वाला ही आंसर होगा। फिर एक बार तो सही हो गया, clear. Next, save and next. Spending some time in planning your day is, आप प्लानिंग बना रहे हैं और उसमें आप कुछ समय व्यतीत कर रहे हैं तो ए वेस्ट ऑफ टाइम या क्या है, एक समय का व्यर्थता है कि हम एक टू do list बनाते हैं, स्पेंडिंग सम टाइम कर रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं कि भाई मेरे यहाँ जो शादी विवाह होने वाला है उसमें कौन काम कैसे कैसे किया जाएगा, उसमें हम लोग पहले कुछ समय व्यतीत कर रहे हैं कि चलो एक प्लान बना लेते हैं। तो ये वेस्ट ऑफ टाइम, क्या यह वेस्ट ऑफ टाइम है? नहीं ना। Good as it enables you to utilize the available time productively. यह अच्छा है कि आप दिए गए समय का सही तरीके से यूटिलाइज कीजिएगा और आप अपने प्रोग्राम को, आप अपने आने वाले कार्य को अच्छी तरह से कीजिएगा। नॉट रिक्वायर्ड, कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। As you do things as you wish, जैसे मर्जी करेगा, जब मन करेगा, जैसे मन करेगा वैसे काम करेंगे। तो ये तो आपको अच्छा खासा प्रॉब्लम दे सकता है, है ना। तो सबसे अच्छा आंसर ये सेकंड वाला है ना, सबसे लंबा चौड़ा। Good as it enables you to utilize the available time productively. तो move in the next question. Taking responsibility for your actions is a major factor when it comes to workplace ethics. This is positive behavior, responsibility, accountability. Taking responsibility, responsibility लेना, ग्रहण करना, for your actions is a major factor when it comes to workplace ethics. कोई भी workplace ethics आता है, workplace पर कोई काम आया तो वहां पर आप responsibility लेते हैं कि चलिए मैं इस काम को सही ढंग से करूंगा। तो ये क्या शो करता है आपका पॉजिटिव बिहेवियर, रिस्पॉन्सिबिलिटी, अकाउंटेबिलिटी, ये आपका शो कर रहा है क्या? रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि आप रिस्पॉन्सिबल होते हैं इस काम के लिए, ठीक है, और इस काम को सही ढंग से करेंगे। Short term goals can be accomplished in, short term goals क्या होता है? एक छोटे से समय में कंप्लीट हो जाता है, ठीक है, यानी in a short life. Short term goals can be accomplished in, short term goals complete होता है, खत्म होता है शॉर्ट टर्म लाइफ पे, in a short life, in a year, in few minutes. तो इन ए शॉर्ट लाइफ, जैसे कि आपको आगे जाकर एक ऑफिसर बनना है तो आप कहते हैं भाई कि चलो अभी छोटा छोटा गोल बना लो, अभी हम दो घंटा डेली ट्यूशन पढ़ा लेंगे, चार घंटा हम लोग पढ़ेंगे, और सबसे पहले क्या करेंगे, कोशिश करेंगे कि क्लर्क भी बन जाए, उसके बाद हम क्या करेंगे कि ऑफिसर के लिए प्रयास करेंगे। तो आप शॉर्ट टर्म गोल बनाते हैं उसके पहले, और उस शॉर्ट टर्म गोल को अचीव करते हुए फिर आप एक लंबे से गोल को अचीव करते हैं। तो short term goals can be accomplished in a short life. Okay, तो save and next. If your mind doesn't accept the goal you have decided you will, आपका माइंड एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, doesn't accept the goal, goal को एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, तो you have decided you will, तो आप क्या डिसाइड करते हैं? Start giving excuses about the achieving the goal, start thinking of some other thing and create problems. आप कोई चीज एग्जाम में पास नहीं करते हैं, ठीक है ना, आप कोई काम अच्छी तरह से नहीं कर पाते हैं, छोटा सा टर्म का छोटा गोल था और उसे भी आप अचीव नहीं कर पा रहे हैं, आप एग्जाम पास नहीं कर पाए, आप टेस्ट सीरीज पास नहीं कर पाए, अच्छे नंबर्स नहीं ला पाए, तो आप क्या करते हैं, दुनिया भर का एक्सक्यूज देने लगते हो, मेरे का तबीयत खराब हो गया था, तो मेरी चाची के बेटी के यहाँ शादी था तो मैं वहाँ चला गया था, मैं अपने दोस्त के साथ कहीं और चला गया था, मैं किसी और काम में व्यस्त हो गया था। तो आप क्या करते हैं, एक्सक्यूज देना शुरू कर देते हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट इज सही है, start giving excuses about the achieving the goal. आप गोल अचीव करने के संबंध में आप एक्सक्यूज देना शुरू करते हैं। This is the wrong behaviour, यह गलत बात है, ऐसा नहीं करना चाहिए। Save and next. Next question, preparing a checklist of your task shows that. आप जो टास्क के लिए आप क्या करते हैं, चेकलिस्ट बनाते हैं, जैसे जैसे कंप्लीट होगा टिक मारते जाओ, कंप्लीट होते गया टिक मारते जाओ, कंप्लीट होते गया टिक मारते जाओ। यानी आप एक चेकलिस्ट बनाए हुए हैं कि भाई आज हमारे यहाँ दो दिन बाद मेरे छोटे भाई का बर्थडे है, तो चलो भाई किस तरह से प्रोग्राम करना है, टू डू लिस्ट बना लिए और वहीं पर एक चेकलिस्ट बना लिए, जैसे जैसे काम होता है चेकलिस्ट मारते जाओ, है ना। जैसे कि बहुत सारी सब्जियां लाना हो तो आप एक लिस्ट बनाए हुए हैं, जो जो खरीद लिए चेक करते जाओ। तो preparing a checklist of your task shows that you wish to complete them on time, you take tension of completing your task, you don't remember your task. आप इसलिए बनाते हैं क्योंकि आपको टास्क रिमेंबर नहीं रहता है, सही बात है। You take tension of completing your task, आपके दिमाग में टेंशन चल रहा है कि हर काम समय से चले, सही बात है। You wish to complete them on time, आप चाहते हैं कि सब काम समय से हो। तीनों ऑप्शन सही है, लेकिन सबसे अच्छा आंसर कोई है तो फर्स्ट वाला ऑप्शन सही है कि आप चाहते हैं कि समय से काम हो, इसलिए आप क्या करते हैं, चेकलिस्ट बनाते हैं। तो ये हम लोग का पार्ट वन टेस्ट है, है ना। हमने पंद्रह का पंद्रह क्वेश्चंस बना दिया और आप क्या करेंगे, इन सारे टेस्ट को आप लोग भी दे लेंगे, ठीक है ना। ओके, तो फाइनल एग्जाम आपका अच्छा जाएगा। Thank you.